Hello everyone, my name is Sandeep Singh और आज हम बात करने वाले हैं Types of GST returns. GST में कितने टाइप्स की returns है, किस असेसी के लिए कौन सी return एप्लीकेबल होगी, क्या उनकी ड्यू डेट होगी और gst से रिलेटेड कुछ मिसकंसेप्शंस है जिनको आज हम दूर करने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें और हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाइए। इसमें आपको gst से रिलेटेड कई सारी वीडियोस, अ, मिलती रहेंगी, इनकम टैक्स, टेली अकाउंटिंग से रिलेटेड वीडियोस भी आती हैं। So stay connected. सो सबसे पहली return जो आपको फाइल करनी है, अगर कोई registered टैक्सेबल पर्सन है, अब यहाँ पर हम नॉर्मल टैक्सेबल पर्सन की बात कर रहे हैं, तो उनको फाइल करनी है GST return 1। क्या है GST return 1? और इसके अंदर हम डिटेल देंगे आउटवर्ड सप्लाईज के लिए। अब gst में sales वर्ड यूज नहीं करा गया, उसकी जगह सप्लाई वर्ड यूज करा गया है। चाहे सप्लाई गुड्स की हो, यानी कि आप गुड्स को सेल करें या सर्विस प्रोवाइड करें। सर्विस सेल नहीं होती है, सर्विस प्रोवाइड करी जाती है। तो आप चाहे गुड्स सेल करें या सर्विस प्रोवाइड करें तो हम उसको कहेंगे आउटवर्ड सप्लाईज। और GSTR 1 में आप आउटवर्ड सप्लाईज की डिटेल देंगे। अब चाहे वो बिजनेस टू बिजनेस हो या बिजनेस टू कस्टमर हो, तो चाहे कुछ भी हो, जितनी भी तरीके की आप सेल करेंगे, सर्विस प्रोवाइड करेंगे, वो सारी डिटेल्स आप GSTR 1 में फाइल करेंगे। Goods and services tax return 1 file करने की ड्यू डेट है टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, यानी कि इस मंथ की return होगी वो आप नेक्स्ट मंथ 10 तारीख तक आपने फाइल करनी होगी। बट, अ, जुलाई और अगस्त के लिए आपको जो, अ, टाइम लिमिट है वो एक्सटेंड कर दी गई है, जिसके बारे में मैं एंड में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें अगर आपको जानना है कि जुलाई और अगस्त में क्या डेट है return फाइल करनी है और कौन सी return फाइल करनी है। तो इसकी डेडलाइन है GSTR 1 की नॉर्मली नॉर्मल केस में टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, लेकिन फर्स्ट 2 मंथ के लिए ये डेट एप्लीकेबल नहीं होगी, यानी कि जुलाई और अगस्त के लिए। Who is not required to file GSTR 1? कुछ स्पेशल टैक्स पेयर्स है जिनको GSTR 1 फाइल करने की जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि वो स्पेशल टैक्स पेयर्स है और उनके लिए स्पेशल returns ऑलरेडी एप्लीकेबल है। सो, ऐसे कौन से टैक्स पेयर्स है? Composition scheme tax payers. अब कंपोजिशन स्कीम क्या होती है अगर अभी तक आपको नहीं पता है तो उसके लिए मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। सो कमेंट बॉक्स में, अ, मैं उसका डिस्क्रिप्शन, अ, उसका लिंक का डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, तो उसको आप ज़रूर देख लें। और GSTR 1 composition tax payers को फाइल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कंपोजिशन टैक्स पेयर्स फाइल करेंगे GSTR 4। Non resident foreign tax payers, अगर कोई non resident foreign tax payers है, क्या होते हैं non resident foreign tax payers, उनके बारे में ही हम बात करेंगे, उनको फाइल करनी है GSTR 5। इसी तरीके से TDS डिडक्टर्स, अगर आप TDS deduct करते हैं या हैं आप ई कॉमर्स ऑपरेटर, तो आपको भी GSTR 1 फाइल करने की ज़रूरत नहीं है।
अब है GSTR 3, जैसे कि हमने बताया एक Monthly Return है जिसकी ड्यू डेट है twentieth of next month. GSTR 1 tenth of next month, GSTR 2 fifteenth of next month और GSTR 3 twentieth of next month. क्या क्या कंपोनेंट्स होंगे GSTR 3 में? इसमें एग्रीगेट आउटवर्ड और इनवर्ड सप्लाई आएगी, यानी कि GSTR 1 में आपने दिखाया कि आपने कितना सेल किया, लेकिन आपने जिससे परचेज किया होगा उस सेलर ने भी GSTR 1 फाइल करी होगी और उस सेलर ने GSTR 1 में जो डिटेल आपसे रिलेटेड दिखाई होंगी तो वो आप उसको GSTR 2 में देख सकते हैं। यानी कि बेसिकली हम कहें GSTR 3 सिर्फ एक GSTR 1 और GSTR 2 का एक तरीके से कॉम्बिनेशन है जिसमें आपका आउटवर्ड और इनवर्ड सप्लाई यानी कि sales और परचेज दोनों की डिटेल्स शो करेंगी और tax payer will have the option of claiming the excess payment of tax. अगर आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट का रिफंड बनता है तो आप या तो रिफंड ले सकते हैं या उसको आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, या आपके पास ऑप्शन होगा। अब बात करते हैं GSTR 9। GSTR 9 एक annual return है और ये, अ, इसमें आपको डिटेल्स देनी है। Furnish the details of input tax credit availed and GST paid on supply of goods और services within the states, across states और ओवरसीज। यानी कि पूरे साल में आपने जितना इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल किया या जितना gst पे किया, आप चाहे वो इंट्रा स्टेट सेल हो, इंटर स्टेट सेल हो या आपने एक्सपोर्ट किया, यानी कि annual return में आपको पूरे साल की डिटेल देनी है और इसकी ड्यू डेट होगी thirty first December of next financial year. Suppose ये फाइनेंशियल ईयर है 2017-18, तो इसका जो थर्टी फर्स्ट दिसंबर, अ, 2018 को आपको GSTR 9 फाइल करनी पड़ेगी। GSTR 9 annual return in form GSTR 9A for composite dealers. अगर आप कंपोजिट डीलर हैं तो कंपोजिट डीलर के लिए एक स्पेशल फॉर्म बनाया गया है GSTR 9A, जो बहुत ही सिंपल फॉर्म है जिसमें ज़्यादा डिटेल्स आपको देने की ज़रूरत नहीं है। बट GSTR 9 ऑब्वियसली एक डिटेल्ड फॉर्म है जो नॉर्मल टैक्स पेयर को फाइल करना है। Every registered taxable person whose aggregate turnover अगर फाइनेंशियल ईयर में 1 करोड़ रुपीस से एक्सीड करता है तो उसको अपने अकाउंट्स ऑडिट करने हैं और साथ ही, अ, एक कॉपी फर्निश करनी है अपने एनुअल अकाउंट्स की और एक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, अ, GSTR 9B में। GSTR 4, अब ये हमने जैसे बात करी GSTR 4 फाइल करनी है कंपोजिट डीलर्स को। ये है quarterly return applicable only for, uh, composite dealers. इसका मतलब ये हर, अ, 3 महीने में फाइल करनी है और इसकी ड्यू डेट होगी एटीन्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ, यानी कि 3 महीने ख़त्म हो गए, यानी कि जो क्वार्टर है वो ख़त्म होने के फिर जो अगला महीना होगा उसकी एटीन्थ डे को आपने GSTR 4 को फाइल करना है। तो GSTR 4 एक बेसिकली एप्लीकेबल है सिर्फ कंपोजिट डीलर्स के लिए और किसी के लिए एप्लीकेबल नहीं है।
क्या क्या कंपोनेंट्स होंगे? Indicate the total consolidated value of supplies, यानी कि टोटल कंसोलिडेटेड वैल्यू आपने डालनी है, इनवॉइस के हिसाब से नहीं डालनी है, हर एक का इनवॉइस आपने नहीं देना, जितने भी आपने पीरियड में तीन महीने में जितनी भी आपने sales करी है तो उसकी टोटल कंसोलिडेटेड वैल्यू डालनी है। कितना आपने टैक्स पे किया है at the composition rate. Composition rate वो रेट है जो GST नॉर्मल स्लैब रेट से काफ़ी कम है, जैसे रेस्टोरेंट सेक्टर के लिए फाइव परसेंट है और ट्रेडर्स के लिए वन परसेंट है, मैन्युफैक्चरर्स के लिए टू परसेंट है, तो ये काफ़ी कम रेट पे आपने देना है। और एक चीज़ और है कि composite dealer tax invoice issue नहीं कर सकते, वो सिर्फ इशू कर सकते हैं bill of invoice, bill of supply. Information for the purchase from normal tax payers which will be auto populated. अगर आपने नॉर्मल टैक्स पेयर से परचेज किया है तो normal tax payer GSTR one file करेगा और GSTR 1 में वो शो करेगा कि मैंने इस कंपोजिट डीलर को सेल किया है। अब तो आपको फाइल करनी, तो आपका जो इन्फॉर्मेशन होगी जो आपने परचेज किया अगर नॉर्मल टैक्स पेयर से, तो नॉर्मल टैक्स पेयर जो GSTR 1 में शो करेगा वो ऑटो पॉपुलेटेड आ जाएगी GSTR 4A में, आप उसको चेक कर सकते हैं। अब GSTR 5 क्या है और किस असेसी के लिए एप्लीकेबल है? सर GSTR 5 एप्लीकेबल है नॉन रेसिडेंट टैक्स पेयर्स के लिए, यानी कि स्पेशल टैक्स पेयर्स हो गए जो कि एक तरीके से फॉरेन टैक्स पेयर्स हैं। अब अगर इन्होंने फॉरेन टैक्स पेयर ने रजिस्ट्रेशन लिया है लिमिटेड पीरियड के लिए, तो जब उनका रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो जाएगा तो एक्सपायर होने के विद इन सेवन डेज के अंदर उनको return फाइल करनी ज़रूरी है। या अगर उनका अभी रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं हुआ है, अगर वो अभी रजिस्टर्ड हैं, तो हर महीने की ट्वेंटियथ डे को उनको GSTR 5 फाइल करनी है। कौन होते हैं non resident foreign tax payers? Non resident foreign tax payers basically ऐसे टैक्स पेयर्स हैं जो कि बहुत ही शॉर्ट पीरियड के लिए सप्लाई करते हैं इंडिया में, जिनका कोई actual business place of business India में नहीं है। ये products are normally imported to make local supplies. Generally foreign country से प्रोडक्ट इंपोर्ट करे जाते हैं और लोकल सप्लाई करी जाती है। अब क्योंकि non resident foreign tax payers किसी पर्टिकुलर स्टेट में रजिस्टर नहीं होते हैं, तो इसलिए इनको इंट्रा स्टेट सप्लाई तो ये करेंगे नहीं, तो इसलिए इनके ऊपर ना CGST एप्लीकेबल होगा ना SGST एप्लीकेबल होगा, जो सिर्फ एप्लीकेबल होगा IGST, integrated goods and services tax. और बट अगर कोई normal tax payer for non resident foreign tax payer से परचेज करता है तो ऑब्वियसली जो registered टैक्स पेयर होगा, नॉर्मल registered टैक्स पेयर होगा, वो इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट ले सकता है। सो, अब हम बात करते हैं GSTR 6 के बारे में, goods and services tax return. ये एप्लीकेबल होगी Input Service Distributor, जिसकी ड्यू डेट होगी tenth of the month and before thirtieth thirteenth of the next month, यानी कि 10 तारीख के बाद और थर्टींथ यानी कि 13 तारीख से पहले।
अब इसके अंदर डिटेल्स होंगी tax invoice on which credit has been received. क्या होते हैं Input Service Distributor, जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में आईएसडी कहते हैं। कोई भी इंटरमीडिएरी या कोई एक ऐसा ऑफिस मैन्युफैक्चरर का या प्रोड्यूसर का जो उसके बिजनेस को मैनेज करता है, या फिर हम इसको कहें कि receive invoices from supplier towards purchase of input services, यानी कि सप्लायर से जो टैक्स इनवॉइस रिसीव करता है और इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल करता है, और इनपुट टैक्स क्रेडिट को फिर अलग-अलग ब्रांचेज हो या अलग-अलग बिजनेस हो जिनका वो मैनेज कर रहा है एक साथ, तो उनको ट्रांसफ़र करता है, तो इसको कहते हैं input service distributor. Issue of prescribe documents for distribution of input tax credit of, चाहे वो सीजीएसटी का क्रेडिट हो, चाहे एसजीएसटी का क्रेडिट हो या आईजीएसटी का क्रेडिट हो, to a supplier of taxable goods और service having same PAN as that of office referred to above. Suppose एक पेन है, एक पेन नंबर पे एक ऑफिस है दिल्ली में और उसके कई सारी ब्रांचेज हैं, या हम कहें वो एक तरीके से आउटसोर्स करता है, एक तरीके से ब्रांचेज हैं और सबका सेम पेन है, लेकिन जो ये ऑफिस है ये एक तरीके से हम इसको कहें ये कोऑर्डिनेट कर रहा है सबको, और सारे जो बिल टैक्स इनवॉइस इश्यू हो रहे हैं इस ऑफिस के ऊपर इश्यू हो रहे हैं, और फिर ये ऑफिस एक्चुअल में ये तो काम नहीं कर रहे है, सिर्फ मैनेज कर रहा है और काम कर रहे हैं ब्रांचेज या जो भी उस आउटसोर्स जिनसे भी आउटसोर्स करवा रहा है, तो उनको फिर ये जो इनपुट टैक्स क्रेडिट रिसीव हुआ है उस क्रेडिट को ट्रांसफ़र करेंगे डिपेंडिंग अपॉन किसने कितनी सप्लाई करी है किस ब्रांच ने, उसके हिसाब से। GSTR 7 क्या है? It is applicable for tax deductor. अगर आप TDS deduct करते हैं तो आपको GSTR 7 फाइल करनी है टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ। क्या क्या कंपोनेंट्स होंगे? Filed by tax deductor, TDS के बारे में आपने डिटेल्स देनी है। Deductor is required to file the return and has to provide the detail of amount of TDS in his return. Tax deductor has to furnish the certificate of deduction. अगर आपको TDS deduct करना है उसके लिए आपने एक सर्टिफिकेट ऑफ डिडक्शन लेना ज़रूरी है, which shall include the correct contract value. Generally हम TDS deduct करते हैं कुछ सर्विसेज के लिए या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अगर आपने कोई काम करवाया है तो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू क्या है, किस रेट से डिडक्शन करा गया है, कितनी अमाउंट डिडक्ट करी गई है, amount paid to the appropriate government, और जो अमाउंट डिडक्ट करी गई है उसमें से कितनी अमाउंट हमने गवर्नमेंट को पे कर दी है या नहीं करी है तो कितना आउटस्टैंडिंग है अभी पे करना, और जो भी ऐसे पर्टिकुलर स्पेसिफाइड करे जाएंगे एडिशनल इन्फॉर्मेशन वो भी देनी होगी। GSTR 8 क्या है? अब ये आखिरी रिटर्न है, ये एप्लीकेबल है ई कॉमर्स ऑपरेटर के लिए। इस बार GST में ई कॉमर्स ऑपरेटर को एक स्पेशल टैक्स पेयर माना गया है और उनके लिए काफ़ी नए प्रोविज़न एप्लीकेबल करे गए हैं। ई कॉमर्स ऑपरेटर जो भी ऑनलाइन अपने बिजनेस को कंट्रोल करते हैं, ऑनलाइन ऑपरेट करते हैं, सो उनके लिए ये, ये return कंपलसरी है, जिसकी ड्यू डेट होगी टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, यानी कि हर महीने की दस तारीख को इनको return फाइल करने। क्या क्या कंपोनेंट्स होंगे? Details of supplies affected through e commerce operator and the amount of tax collected on supplies, यानी कि इस बार ई कॉमर्स ऑपरेटर को tax कलेक्ट करना है सप्लाईज पे, यानी कि TCS tax collected at source के प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे और कितने अमाउंट उन्होंने tax कलेक्ट करी है। The details of tax collected at source by an e commerce operator, वो G S T R eight file करेंगे, shall be made available to the concern taxable person in part D of G S T R two A, यानी कि अगर आपने ई कॉमर्स ऑपरेटर से कोई भी चीज़ परचेस करी है तो ई कॉमर्स ऑपरेटर उसमें टी डी उसमें tax कलेक्ट करेगा और जो उसकी डिटेल्स आप चेक कर सकते हो GSTR 2 में। GSTR 2 में आपने सेलर ने जो डिटेल्स शो करी होती है तो आ, आपने जो परचेस करी है सेलर से वो डिटेल्स आप वहाँ देख सकते हो और उसमें अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो फिर आप GSTR 2 में चेंजेस कर सकते हैं। अब बेसिकली GST एप्लीकेबल हो चुका है और लेकिन अभी तक काफ़ी सारे लोगों को आ, किस तरीके से returns फाइल करनी है और gst का सिस्टम भी काफ़ी स्लो चल रहा है कई बार, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने, gst काउंसिल ने ये प्रोविज़न बनाया है कि आपको जुलाई और अगस्त की return का जो टाइम है वो एक्सटेंड कर दिया गया है और इसके लिए एक न्यू फॉर्म इशू करा गया है GSTR 3B। अब GSTR 3B applicable होगा सिर्फ टू मंथ्स के लिए और ये सेल्फ असेसमेंट बेसिस पे हमने return फाइल करनी है। ये बेसिकली एक समरी return होगी, यानी कि सिंगल पेज return होगी जिसके अंदर आपने इन्फॉर्मेशन देनी है सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे और सिर्फ दो मंथ के लिए एप्लीकेबल है और इनकी ड्यू डेट है twentieth day of next month, यानी कि जुलाई मंथ की जो GSTR 3B है वो जाएगी ट्वेंटियथ ऑफ अगस्त को और जो अगस्त की GSTR 3B है वो जाएगी ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर को। There is no late fee or penalty levied for the initial two month. पहले दो महीने के लिए अगर आप gst में टाइम लिमिट पर अगर return फाइल नहीं करते हैं तो इसके लिए कोई पेनल्टी नहीं है, लेकिन दो महीने के बाद भी अगर आप लेट return फाइल करेंगे तो फिर आप पे ज़रूर लेट फी लगेगी। A new form GSTR 3B will be introduced by the government. Every taxpayer needs to file this return on self-assessment basis. तो ये एप्लीकेबल है सारे एसएससीज के लिए, सारे टैक्स पेयर्स के लिए जो भी gst में registered हैं। फॉर एग्जाम्पल GSTR 1 जैसे कि ये नॉर्मली हमें फाइल करनी पड़ती है टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, यानी कि टेंथ अगस्त इसकी ड्यू डेट थी, लेकिन अब इसको ट्वेंटी फाइव डेज एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि अभी आप जुलाई मंथ की return जो फाइल करेंगे वो फाइव सितंबर से पहले फाइल करनी होगी आपने GSTR 1, GSTR 2 tenth सितंबर और GSTR 3 fifteenth सितंबर। अब ये return जो यानी कि जो जुलाई की return है वो हम फाइल करेंगे सितंबर में, बट अगस्त में आप देंगे GSTR 3B में, यानी कि ट्वेंटियथ अगस्त तक आपने GSTR 3B file करनी है, जिसमें आप देंगे सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे अपनी sales जो भी आपने करी है। उसी तरीके से जो अगस्त मंथ की, अगस्त मंथ की जो return होगी GSTR 1 normally अगस्त मंथ की tenth of next month tenth सितंबर को return फाइल करनी पड़ती है, बट अब ये फाइल करनी पड़ेगी आपको ट्वेंटियथ सितंबर से पहले। उसी तरीके से GSTR 2 file करनी पड़ेगी अगस्त मंथ के लिए ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर और GSTR 3 थर्टीएथ सितंबर, लेकिन उससे पहले ट्वेंटियथ सितंबर को आपने फाइल करनी है GSTR 3 भी अगेन सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे। So GST return filing for the September month. अब सितंबर मंथ के लिए क्या होगा, तो सितंबर मंथ के लिए जैसे मैंने बताया GSTR 3 भी सिर्फ दो मंथ के लिए एप्लीकेबल है, जुलाई और अगस्त के लिए। उसके बाद ये फॉर्म हट जाएगा, यानी कि ना सितंबर में आपने GSTR 3 भी नहीं फाइल करना, फिर आप as a normal tax payer जैसे कि GSTR 1 tenth of next month file करनी पड़ती है, तो सितंबर की return है वो आप फाइल करेंगे टेंथ अक्टूबर को, और GSTR 2 fifteenth और GSTR 3 ट्वेंटियथ अक्टूबर को। इसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। अगर आपके कोई डाउट्स हैं या आपके कोई सजेशंस हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करें और इसे शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि किसी और का भी बेनिफिट हो सकता है। सो, इसी तरह देखते रहिए और सीखते रहिए। Stay connected, good bye.